नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, आज का वीडियो कोई क्लास नहीं जा रहा है। आज के वीडियो में केवल आपको एक इन्फॉर्मेशन वीडियो मैं बना रहा हूं और यह जो इन्फॉर्मेशन वीडियो है, मैं चाहूंगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करिएगा। विद्यार्थी हित में मेरा यह वीडियो बन रहा है और इस वीडियो को पूरे भारत देश में टहलाइएगा। आपसे ही गुजारिश है, क्योंकि आप ही इसे शेयर करेंगे तो यह वीडियो पूरे भारत देश में ट्रेंडिंग करेगा, जिससे कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा छात्रों को, जो छात्र शिक्षक बनने की राह में हैं, उनको लाभ जरूर मिलेगा। और काफ़ी छात्र इससे परेशान हुए हैं, काफ़ी छात्र इससे जो है उत्साहित हुए हैं, उनके भी बारे में बात करेंगे। जो सूचना है मित्रों, वो सूचना है राजस्थान हाईकोर्ट की तरफ से। मित्रों, राजस्थान में जो है राजस्थान में जो है राजस्थान में जैसे उत्तर प्रदेश में DElEd होता है, राजस्थान में, राजस्थान की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से DElEd होता है उसी तरीके से राजस्थान में एक कोर्स होता है जिसे हम बीएसटीसी कहते हैं। और यह बीएसटीसी का कोर्स जो है राजस्थान में प्राइमरी लेवल में शिक्षक भर्ती में शामिल होने के लिए बीएसटीसी कराया जाता है। क्या कराया जाता है? बीएसटीसी। तो राजस्थान में हाल ही में रीट की परीक्षा हुई थी और रीट की परीक्षा में एनसीटीई के जो पुराना राजपत्र 26 जून 2018 को जारी किया गया था एनसीटीई के द्वारा, जिसमें जो है बीएड के छात्रों को प्राइमरी में शामिल किया गया। बीएड के छात्रों को प्राइमरी में शामिल कौन किया? एनसीटीई ने शामिल किया। और यहां पे क्या हुआ, यहां पे जो है प्राइमरी, यहां पे राजस्थान सरकार जब रीट की परीक्षा करवाने वाली थी तो बीएड वाले सोच रहे थे कि हमें भी मौका दिया जाएगा, लेकिन राजस्थान ने पहले ही झटके में राजस्थान सरकार ने बीएड को प्राइमरी से बाहर रखा। अब जब बीएड को प्राइमरी से बाहर रखा गया, ध्यान से सुनिएगा, पहले शुरुआत में क्या हुआ, पहले शुरुआत में राजस्थान में बीएड को प्राइमरी से बाहर रखा राजस्थान सरकार ने, जब राजस्थान सरकार ने रीट का विज्ञापन दिया। उसके बाद दूसरे प्रक्रिया में क्या हुआ, दूसरी प्रक्रिया में बीएड के छात्र जाते हैं हाईकोर्ट। जब बीएड के छात्र हाईकोर्ट जाते हैं तो बीएड के छात्रों को मौका मिल जाता है कि बीएड के छात्र भी प्राइमरी का एग्जाम देंगे। वही 26 जून 2018 वाले एनसीटीई के गाइडलाइन का हवाला देते हुए एक बार उन्हें मौका दिया जाता है, लेकिन सरकार उनके विपक्ष में है कि हम बीएड को अंदर नहीं लेंगे, सरकार विपक्ष में है। ठीक है, जब सरकार विपक्ष में थी बीएड को अंदर नहीं लेना, हालांकि एग्जाम हुआ, बीएड वाले जो है प्राथमिक की परीक्षा में भी शामिल हुए, बीएसटीसी के भी कैंडिडेट शामिल हुए, लेकिन बीएसटीसी ने अपना जो आ, मतलब कि हक था, पक्ष था, उन्होंने राजस्थान हाईकोर्ट में अच्छे से रखा। और अंततः आज यह फैसला आया कि बीएसटीसी को ही प्राइमरी लेवल में मान्य किया जाएगा और बीएड को प्राइमरी लेवल में मान्य नहीं किया जाएगा। ठीक है, क्या फैसला है उस फैसले को वीडियो के माध्यम से मैं आपको सुनाने का प्रयास करता हूं और यह यहां पे वीडियो लगा दिया जा रहा है, वीडियो देख लीजिएगा क्या फैसला आया।
माना जाएगा और लेवल वन के में जो बीएससी से अभ्यर्थी है जिन्होंने भाग लिया था उन्हीं के उन्हीं को सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा और वो भी भावी परीक्षा के अंदर वो इसमें भाग ले पाएंगे। इसका जो एक महत्वपूर्ण ये अहम इसलिए भी है क्योंकि जो एनसीटी का नोटिफिकेशन है वो ऑल ओवर इंडिया में लागू हो रहा था, पूरे भारतवर्ष में ये नियम लागू हो चुका था और उस उसके परिणाम स्वरूप ये जब जब रद्द हुई है ये ऑल ओवर पूरे भारत के लिए लागू होगा और उस प्रकार से बीएड के अभ्यर्थी जो है लेवल वन के लिए पूरे भारत में कहीं भी लागू नहीं हो पाएंगे।
तो उम्मीद है इस वीडियो को आप लोगों ने देखा। वीडियो को देखने देखने से आपको यही स्पष्ट निकल रहा है कि ये जो, ध्यान से सुनिएगा, जब सरकार, जब आपकी राज्य की सरकार आपके विरुद्ध, बीएड के विरुद्ध हो जाएगी तो समस्या होगी, नहीं तो समस्या कुछ नहीं होने वाली है बीएड के छात्रों के साथ। मैं अपना पर्सनली ये व्यक्तिगत विचार रख रहा हूं। अगर राजस्थान सरकार राज, बीएड के पक्ष में होती कि बीएड को अंदर ही लेना था, तो वहां पे राजस्थान सरकार अच्छी तरीके से अपना को, मतलब कि मतलब कि राजस्थान सरकार ही लड़ी है बीएसटीसी के साथ, बीएसटीसी को साथ देकर के बीएड को बाहर करने के लिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। दूसरे पर बात करते हैं। यहां पे उन्होंने कहा कि होता क्या है, होता यह है कि किसी हाईकोर्ट के द्वारा कोई फैसला दिया जाता है तो उस फैसले को अब उत्तर प्रदेश हो, मध्य प्रदेश हो, बिहार हो या पूरे भारत देश में कोई भी सर, कोई भी राज्य हो, वह जो है राजस्थान हाईकोर्ट के फैसले को अपनी पक्ष में लेकर के, इस फैसले को लेकर के बी अपने यहाँ जो डीएलएड के कैंडिडेट हैं वो अब हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करेंगे। जब याचिका दाखिल करेंगे तो हो सकता है कि वहां के फैसले को उत्तर प्रदेश में भी जारी करिए, जारी किया जाए या लागू किया जाए। किस तरीके से? जिस तरीके से राजस्थान हाईकोर्ट का फैसला आया, कहीं का भी हाईकोर्ट कोई फैसला देता है तो उस फैसले को अगर सही पाया जाता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो उसी फैसले को पूरे पूरे सरकार मतलब पूरे देश में लागू किया जाता है। अभी यह पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं है, फाइनल तो फैसला सुप्रीम कोर्ट का होता है, लेकिन राजस्थान से फिलहाल के लिए बीएड को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है, ठीक है। उत्तर प्रदेश पर इसका क्या असर पड़ेगा? फिलहाल के लिए उत्तर प्रदेश में कोई इसका असर नहीं है, ना ही आगे इसका कोई जल्द इतनी जल्दी असर देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर डीएलएड के कैंडिडेट बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपना पक्ष रखते हैं, और ध्यान रखिएगा राजस्थान में अगर सरकार बीएड के पक्ष में होती तो फैसला बीएड के पक्ष में भी आ सकता था। अगर उत्तर प्रदेश में सरकार बीएड के पक्ष में है तो उत्तर प्रदेश में भी फैसला बीएड के पक्ष, मतलब कि उत्तर प्रदेश में बीएड को कोई कुछ नहीं कर सकता है। अगर सरकार बीएड के खिलाफ हो गई, ध्यान से सुनिएगा, सरकार बीएड के खिलाफ हो गई तो फिर समस्या हो जाएगी, ठीक है। उत्तर प्रदेश हो या कोई भी राज्य हो, वहां पर तो इस फैसले का असर पड़ेगा, लेकिन बात आती है सरकार की। मैंने हमेशा बताया है, जो राज्य सरकार होता है वह राज्य सरकार पूरी तरीके से शिक्षा पर निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र होती है। क्यों? क्योंकि शिक्षा जो है एक समवर्ती सूची का विषय है, इस पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार को भी होता है और केंद्र सरकार को भी होता है। केंद्र सरकार अपने स्तर पर कानून बना सकती है, राज्य सरकार अपने स्तर पर अपने यहां योग्य कैंडिडेटों को लाने के लिए कानून बना सकती है। इस पर कोई भी दबाव नहीं बनाया जा सकता है, ठीक है। तो डीएलएड छात्रों की बल्ले बल्ले है। मैंने हमेशा कहा है, मैंने जब डीएलएड का एडमिशन हो रहा था, डीएलएड बनाम बीएड पर मैं वीडियो दे रहा था कि आपको क्या करना चाहिए, तो मैंने हमेशा बताया था अगर आपका सपना प्राइमरी शिक्षक भर्ती है, ध्यान से सुनिएगा, मैंने हमेशा कहा था अगर आपका सपना प्राइमरी शिक्षक भर्ती है तो आप अगर बीएड की तरफ जा रहे हैं तो आप गलती कर रहे हैं, आप गलती कर रहे हैं अगर बीएड की तरफ जा रहे हैं। आपका सपना अगर प्राइमरी लेवल है और जितने भी छात्र अब की बार जो है, हमें लगता है कि जितने भी लोग कैंडिडेटों ने शामिल हुए हैं, जितने भी कैंडिडेट जो है डीएलएड कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश की बात करूं तो 50 से 60 परसेंट कैंडिडेट Nishant ज्ञान के नाम से परिचित होंगे और Nishant ज्ञान से ही वो मोटिवेटेड होकर के डीएलएड के क्षेत्र में गए हैं। और मैं बता दूं, आप अगर डीएलएड के क्षेत्र में गए हैं तो आपने तनिक भी कोई भी किसी भी तरीके की कोई गलती नहीं किया है, क्योंकि जो डीएलएड का कैंडिडेट है वह आज भी प्राइमरी में है, कल भी प्राइमरी में था और आने वाले समय में प्राइमरी में हमेशा मान्य रहेगा, उसे कोई प्राइमरी से बाहर नहीं कर सकता है। लेकिन बीएड के कैंडिडेट की बात बता दूं तो बीएड का कैंडिडेट हमेशा सशंकित रहेगा। जिस तरीके से राजस्थान में बीएड को बाहर कर दिया गया, शायद उसी तरीके से उत्तर प्रदेश में हाल हो जाए, उसी तरीके से बिहार में हो जाए, उसी तरीके से मध्य प्रदेश में हो जाए, उसी तरीके से किसी भी प्रदेश में हो सकता है जिस तरीके से राजस्थान में हुआ है। ठीक है, बीएड का छात्र हमेशा सशंकित रहेगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर सरकार बीएड के पक्ष में है तो समस्या कुछ नहीं होगी, अगर सरकार बीएड के विपक्ष में आ जाती है तो 110% समस्या होगी, यह लिख के दे सकता हूं। उत्तर प्रदेश में मैं, मैं पर्सनली अगर राजनीति के क्षेत्र में बात करूं तो उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से थी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, 26 जून 2018 को जब राजपत्र एनसीटीई का जैसे ही आया, उत्तर प्रदेश में भी उत्तर प्रदेश में भी बीएड को प्राइमरी में शामिल कर दिया गया, उसी एनसीटीई का हवाला देते हुए। ठीक है, उनहत्तर हजार भर्ती से पहले अड़सठ हजार पांच सौ शिक्षक भर्ती आई थी, उसमें बीएड को क्यों नहीं शामिल किया गया? क्योंकि उस समय तक एनसीटीई का गाइडलाइन जारी नहीं हुआ था। उनहत्तर हजार में ही गाइडलाइन जारी हुआ, तभी जाकर के बीएड को प्राइमरी में शामिल किया गया भारतीय जनता पार्टी की सरकार। तो जहां तक मैं बात करूं ना, जहां तक मैं बात करूं तो उत्तर प्रदेश एक बड़ा राजनीतिक क्षेत्र है। यहां पे मैं बीएड के छात्रों में थोड़ा सा बीएड के छात्रों के फेवर में अगर बात करूं तो उत्तर प्रदेश में एक बड़ा राजनीतिक क्षेत्र है। कहा जाता है कि अगर आपको केंद्र में सरकार बनानी है तो उत्तर प्रदेश को जीत करके आगे बढ़ना पड़ता है। तो अगर राजनीतिक परिदृश्य से बात की जाए तो एक बड़ा तबका इस वर्ष बीएड कर रहा है। आप जानते हैं डीएलएड में मात्र सत्तर हजार, साठ, पैंसठ, सत्तर हजार ही एडमिशन हुए हैं और बीएड में बीस हजार सीटों को छोड़ करके सभी सीटें लगभग दो लाख अस्सी हजार, दो लाख साठ हजार सीटें जो है बीएड में भरी जा चुकी हैं। तो एक बड़ा तबका बीएड कर रहा है और उसमें से काफी बच्चे ऐसे हैं जिनका सपना प्राइमरी में शिक्षक बनना है, ठीक है, वो भी बीएड की तरफ आ गए हैं। तो एक बड़े वर्ग को नाराज करना पड़ेगा अगर बीएड के, बीएड के खिलाफ कोई भी सरकार जाती है। मैं किसी सरकार का नाम नहीं लूंगा, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी की हो, चाहे समाजवादी सरकार हो, चाहे बहुजन समाज सरकार हो, कोई भी सरकार आती है उत्तर प्रदेश में तो एक बड़े तबके को नाराज करेगी अगर बीएड को बाहर करेगी। बीएड को बाहर करने के लिए जोर लगाएंगे। लेकिन अब यह फैसला जो है, अब यह जो फैसला है राजस्थान वाला, राजस्थान सरकार का जो फैसला है, यह फैसला मैं फाइनली बता दूं, यह फैसला मैं फाइनली बता दूं, ये कहां जाएगा जानते हैं? ये एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, वही एनसीटीई का हवाला देते हुए।
फिर क्या होगा वो आपके सामने ही आएगा, बताने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन डीएलएड के छात्रों के लिए एक सुनहरा मौका है, मौका है। अगर आप कर रहे हैं तो बेस्ट है, बेहतर है, कोई इससे इससे बेहतर विकल्प कोई नहीं हो सकता है प्राइमरी के लिए। समझ में आया ना? चलिए, प्राइमरी शिक्षक भर्ती, प्राइमरी शिक्षक भर्ती अब कब आएगी? प्राइमरी शिक्षक भर्ती अब जो भी आएगी, इक्यावन हजार नई शिक्षक भर्ती की उत्तर प्रदेश की, खास करके उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश का निवासी हूं। तो उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में अभी अड़सठ हजार पांच सौ और उनहत्तर हजार ये दो शिक्षक भर्ती जो है उत्तर प्रदेश में योगी सरकार के अंतर्गत प्राथमिक में हुई है, ठीक है, प्राथमिक में। और अगली जो शिक्षक भर्ती है वो इक्यावन हजार प्लस शिक्षक भर्ती है। और इसी शिक्षक भर्ती का कई बार उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने कई बार, सतीश द्विवेदी जी ने कई बार इसका जो है मतलब कि अपने कई भाषणों में इसका जिक्र किया है। और यह भर्ती जो है मोस्ट अपडेटेड वैकेंसी है, मोस्ट अवेटेड वैकेंसी है कि यह आ सकती है। और अगर यह भर्ती आती है तो मैं बता दूं, अगर यह भर्ती आती है तो इस भर्ती में बीएड डीएलएड दोनों शामिल रहेंगे। क्या क्या है, इस भर्ती में बीएड और डीएलएड दोनों शामिल रहेंगे, क्योंकि अभी फिलहाल के लिए इतने जल्दी उत्तर प्रदेश में कोई बड़ा खेल नहीं होने वाला है। ये तो केवल राजस्थान में खेल हुआ है। अभी फिलहाल के लिए इक्यावन हजार शिक्षक भर्ती में बीएड शामिल रहेंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो अगली भर्ती आएगी वो अगली भर्ती 2021 के डीएलएड बैच को टारगेट करते हुए, देखिए प्राइमरी की जो भी भर्ती आती है वो बीएड को टारगेट करके नहीं आती है, जो भी प्राइमरी की भर्ती आती है वो डीएलएड को टारगेट करके आती है, क्योंकि सरकार जो है प्राइमरी के लिए एक तरीके से एक अलग तबका प्रशिक्षण, एक अलग प्रशिक्षु तैयार कर रही होती है डीएलएड, और उसी डीएलएड को देख करके प्राइमरी की शिक्षक भर्ती आती है। तो 2021 बैच को ही टारगेट करते हुए जो भी प्राइमरी शिक्षक भर्ती आएगी 21 बैच को टारगेट करते हुए हमारे हिसाब से 2024 में ही आ सकती है। 2024 से पहले उत्तर प्रदेश में भर्ती नहीं आएगी, ठीक है। उत्तर प्रदेश में 2024 से पहले कोई भर्ती नहीं आएगी। और 2024 तक क्या स्थिति रहेगी, कैसी स्थिति रहेगी, वो समय बताएगा, भविष्य बताएगा, भविष्य के गर्त में है। तो मैं इतना जरूर बता दूं, अगर उत्तर प्रदेश में 2022 में विधानसभा चुनाव है, विधानसभा चुनाव है, उत्तर प्रदेश में कोई खास बड़ा परिवर्तन नहीं देखने को मिल सकता है। क्यों? क्योंकि क्यों नहीं देखने को मिल सकता है? क्यों? क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो है एक बड़ा तबका समस्या में आएगा और एक बड़े, अब आप समझ चुके होंगे क्या मैं बोलना चाहता हूं, काफी लोग नाराज रहेंगे और हर एक सरकार चाहती है कोई अगर एनसीटी शामिल कर रही है तो इसमें कोई समस्या नहीं लगेगी, लेकिन डीएलएड के छात्र कड़ी टक्कर अब हाई कोर्ट में देने वाले हैं। डीएलएड के छात्र, उत्तर प्रदेश की बात करूं, अभी पहले तो याचिकाएं दाखिल थी, याचिकाएं अभी तक याचिकाएं अभी तक दाखिल हैं, उस पर सुनवाई चल रही है, लेकिन अब जो है डीएलएड के छात्र जो है राजस्थान के हाईकोर्ट के फैसलों को लेकर के बहुत कड़ी टक्कर हाईकोर्ट में देने वाले हैं। जो होगा वह भविष्य के भविष्य में आपके सामने ही आएगा। लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा, जो अगर आप बीएड कर रहे हैं तो आप बड़ा गेम खेल रहे हैं भाई, रिस्क आपने लिया है तो आप अपने जीवन में बड़ा ही करेंगे। और अगर आप डीएलएड कर रहे हैं, बीएड कर रहे हैं तो भी आपको परेशान नहीं होना, क्योंकि आप बड़ा गेम, जो भी जिंदगी में बड़ा रिस्क खेलेगा वो बड़ा गेम खेल जाएगा जीवन में। अगर आप डीएलएड भी कर रहे हैं तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आपके सामने कोई समस्या नहीं। कुछ लोगों ने कहा भैया 2030 के बाद तो डीएल बीएड ही मान्य रहेगा तो हम तो बर्बाद हो जाएंगे। आज फैसला आया, अब पता चल गया कौन बर्बाद है कौन आबाद है। ठीक है, इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि Nishant ज्ञान आपके सपनों के साथ है, आपके बेहतर भविष्य की कल्पना के साथ Nishant ज्ञान का निर्माण हुआ था और Nishant ज्ञान का निर्माण आपके बेहतर भविष्य के लिए ही किया गया है। ठीक है, आगे भी हम इसी तरीके से जि, जिस तरीके से आप लगातार जुड़े हुए हैं उसके लिए मैं आभार व्यक्त करता हूं। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करिए, आगे बढ़िए, क्योंकि भविष्य आपका है, वर्तमान आपका हो या ना हो, लेकिन मैं इतना जरूर कह सकता हूं, इतना मेहनत करिए, इतना मेहनत करिए कि भविष्य आपका ही होना चाहिए, किसी दूसरे का भविष्य ना हो। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।